नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली जोशी। सिंगर Sidhu Moosewala की हत्या के एक दिन बाद गुरपतवंत सिंह पन्नू के एक वीडियो मैसेज जारी कर पंजाबी सिंगर्स को धमकी दी है। Sikhs For Justice नाम के एक आतंकी संगठन का मुखिया पन्नू अपनी आतंकी घटनाओं के लिए सुर्खियों में रहता है। इकतीस मई को शिमला में प्रधानमंत्री की रैली में खालिस्तानी झंडा फहराने वाले को एक लाख डॉलर देने की भी बात कह चुका है पन्नू। इस रिपोर्ट में देखिए।
गुरपतवंत सिंह पन्नू, ये नाम तो सबने सुना होगा। ये नाम है एक आतंकी का जो हिंदुस्तान छोड़ चुका है। अमेरिका में बैठकर पंजाब को अलग देश बनाने की मांग करता है, फंडिंग भी करता है, Khalistan को अलग देश बनाकर राज करना चाहता है। लेकिन इस बार इसकी चर्चा का कारण है Sidhu Moosewala की मौत। Sidhu Moosewala भी इस आतंकी संगठन से जुड़ा हुआ था, इसलिए ही पन्नू को मिर्ची लगी हुई है। सिद्धू Khalistan समर्थक जनरल सिंह भिंडरावाले का महिमा मंडन भी कर चुका था। पन्नू सिद्धू की मौत से बौखला गया है। अब पन्नू सिद्धू की मौत के एक दिन बाद ही उसका ऑल्टरनेट ढूंढने में लग गया है। इसी कड़ी को जोड़ते हुए पन्नू ने सभी पंजाबी सिंगर्स को धमकी दी है कि एसजेएफ से जुड़ जाओ, नहीं तो अगली गोली किसके सीने में होगी इस बात का पता नहीं चलेगा। आपको बता दें, पंजाब की मान सरकार पन्नू को रोकने में असमर्थ रही है। पटियाला हो या मोहाली धमाके, मान सरकार को दोनों ही जगह मुंह की खाई है। संगठन के मुखिया प्रतिबंधित आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू ने वीडियो मैसेज में कहा है कि अगली बुलेट कब, कहां और किसे लगेगी ये कोई नहीं बता सकता। इसलिए सभी पंजाबी सिंगर्स पंजाब में अकाल तख्त साहिब में 6 जून को Khalistan जनमत संग्रह के लिए वोटिंग की डेट अनाउंस होने के दौरान मौजूद रहें। बता दें कि SFJ अमेरिका स्थित एक आतंकी संगठन है जो भारत में बैन है। ये संगठन पंजाब को भारत से काटकर एक अलग देश बनाने के पक्ष में रहा है। इसे लेकर पिछले साल खालिस्तानियों की तरफ से ब्रिटेन में जनमत संग्रह यानी Khalistan Referendum करवाया गया था। इसमें 18 से ऊपर के सिख वोटरों को वोट देने के लिए बुलाया गया था।
सिद्धू की मौत के बाद मान सरकार को किसी भी धमकी को हल्के में नहीं लेना चाहिए। सिद्धू की मौत से मान सरकार पहले ही विवादों में है। पन्नू की धमकी को इसलिए भी प्रमुखता से लेना जरूरी है क्योंकि मान सरकार पंजाब में खालिस्तानियों पर काबू पाने में नाकाम रही है। इस रिपोर्ट में मेरे साथ इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।